नमस्कार दोस्तों, आज मैं लाई हूँ फ़िश की एक रेसिपी, बहुत ही टेस्टी फ्लेवरफुल करी है। इसे कहते हैं fish kalia या machher kalia. तो ये हर घर में थोड़ी अलग अलग बनती है, कहीं दही मिलाते हैं कहीं नहीं। ये मैं अपनी मदर इन लॉ की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। वो बिल्कुल जैसे मेरी माँ बनाती थी बिल्कुल वैसे ही मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आपको उम्मीद है आपको बहुत अच्छी लगेगी, ज़रूर ट्राई करें। इसे आप थोड़ा ऐसी हल्की ग्रेवी भी बना सकते हैं या बिल्कुल थिक कड़ी में भी बना सकते हैं, ये आपकी मर्जी है। इस इसके लिए हमें तीन छोटी इलायची, तीन लौंग और एक एक इंच का टुकड़ा दालचीनी हम कूट के रख लेते हैं। हमें एक प्याज, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का मसाले करने हैं। इस पहले हमें मछली को नमक और आधा चम्मच हल्दी अच्छे से पहले धो के साफ़ कर ले, फिर नमक और आधा चम्मच हल्दी से मैरिनेट करके 10 मिनट के लिए, 10-15 मिनट के लिए रख ले। इसको पहले अच्छे से साफ़ करना ना भूले, अच्छे से धो के फिर नमक और हल्दी से आधा चम्मच हल्दी और स्वाद अनुसार नमक डाल के अच्छे से मैरिनेट करके आपको 10 से 15 मिनट काफ़ी है, उससे ज़्यादा रखने की ज़रूरत नहीं है। रख दे। फिर हम इसे तेल में, मस्टर्ड ऑयल में, सरसों के तेल में फ्राई करेंगे। सरसों का तेल बिल्कुल स्मोकिंग पॉइंट पर गर्म कर ले। अब हम मसाला बना लेते हैं। इसके लिए चार पाँच हम कली हमने लहसुन के लिया, एक इंच का टुकड़ा अदरक और दो प्याज काटा हुआ कटा हुआ दो प्याज हम लेंगे और इसको बारीक पेस्ट बना लेंगे। दो कटे हुए प्याज, चार पाँच कलियाँ लहसुन की, एक इंच का टुकड़ा अदरक और दो हम हरी मिर्च लेंगे। हरी मिर्च आप अपने हिसाब से लीजिए, अगर आप ज़्यादा पसंद करते हैं मिर्च सब्जी में तो ज़्यादा लीजिए, कम पसंद करते हो तो एक ही लीजिए। दो मेरे का दो काफ़ी मतलब परफेक्ट है। हम थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च भी मिलाएंगे और ऊपर से भी हरी मिर्च हम डालेंगे। तो दो या तीन आप डालें अपने हिसाब से। इधर हमने तेल गरम करके रख दिया था, स्मोकिंग पॉइंट पर गरम करके हम फिश को फ्राई कर लेंगे। और प्याज पीस के हमने अलग रख लिया, प्लेट में निकाल लिया। उसी ग्राइंडर जार में हम टमाटर, दो टमाटर को बारीक पेस्ट बना लेंगे। फिर मसाला हमारा तैयार होगा। ये हो गया। अब फिश हमारा, फिश पीसेस एक तरफ से फ्राई हो गया, पलट दे, केयरफुली पलटे, पलट के दोनों तरफ से ऐसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर ले। याद रखें सरसों के तेल को कढ़ाई में पहले बिल्कुल स्मोकिंग पॉइंट तक अच्छे से गर्म, धुआं उठने तक गर्म होने दें, फिर आप फिश पीसेस उसमें डालें और दोनों तरफ से ऐसे गोल्डन ब्राउन हो जाने तक फ्राई करके इसको निकाल लें। अब उसी तेल में हम बनाएंगे पाँच छः चम्मच, बड़े चम्मच हमने तेल डाला है। उसी तेल में एक तेज़पत्ता डालेंगे और जो हमने कूट के रखा था तीन छोटी इलायची, तीन लौंग और एक, एक इंच का टुकड़ा दालचीनी, उसे भी डाल देंगे। अब इसमें हम प्याज, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का जो पेस्ट बनाया था उसको डालेंगे। उसको तेल अलग होने तक फ्राई कर ले। आधा से एक चम्मच चीनी डाल दे, इससे रंग अच्छा आएगा। वैसे ये ऑप्शनल है, आप चीनी बिना चीनी का ही बना सकते हैं, लेकिन मेरे ख्याल से थोड़ा सा आप डालें, उससे रंग बहुत बढ़िया आ जाता है तेल में। थोड़ी सी चीनी, वन फोर्थ चम्मच कम से कम आप डाल दें। अब इसको तेल अलग होने तक, ये देखिए मसाला हमारा भून गया। अब हम पिसा हुआ टमाटर इसमें डाल देंगे। अब इसमें नमक और सारे मसाले मिलाएंगे। इसमें स्वाद अनुसार नमक डालें, आधा चम्मच हल्दी डालेंगे और एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर और एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर और एक बड़ा चम्मच हम डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। ये कलर के लिए डालेंगे, तो हल्का सा मिर्च उसमें भी होता है। एक बड़ा चम्मच हमने कश्मीरी लाल मिर्च का डाल दिया और दोबारा से तेल अलग होने तक हम इसे तो फ्राई कर लेंगे मसाले को। मसाले को आप लो टू मीडियम फ्लेम पे सौटे करें। जितना धीमी आंच पर देर तक आप मसाला भुनेंगे, अच्छे से मसाला भुनेगा, उतनी अच्छी टेस्ट, अच्छा टेस्ट आएगा आपकी सब्जी का। कड़ी का टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा अच्छे से मसाला भुनेगा तो। अब मसाला हमारा भून के तैयार है। अब इसमें एक से डेढ़ कप पानी आप अपने हिसाब से डालें, जितना आपको ग्रेवी, आपको पतला लाइट ग्रेवी चाहिए तो पानी ज़्यादा डालें और थिक ग्रेवी चाहिए तो आप पानी कम डालें। पहले तो उबल आने, एक, एक उबाल आने जा, बॉयल होने लगेगा। बॉयल होने लगेगा तो हम मछली, सारे मछली के पीसेस, फ्राई किया हुआ मछली के पीसेस उसमें डाल दें। ये हमने सारे डाल दिए। पानी डालने के बाद बॉयल होने दें। बॉयल होने लगे तो मछली के पीसेस सारे उसमें डाल दें। अब हम उसमें ये हमें इस तरह का थिक ग्रेवी बनाना है और दो हरी मिर्च हम डाल देंगे ऊपर से। फिर उसको कवर करके बिल्कुल धीमी आंच पे पाँच मिनट तक कुक होने दें। ये पाँच मिनट हमारा हो गया और बहुत ही संभल कर केयरफुली फिश के पीसेस को, मछली के पीसेस को पलट देते हैं, मछली टूटने ना पाए। ये हमने कातला मछली से बनाया है, वैसे रोहू से भी बनाते हैं और आप किसी भी मछली से बना सकते हैं इसे। वैसे रिवर फिश से ज़्यादा अच्छा बनता है। वैसे मैं कभी कभी बासा से भी बना लेती हूँ, ये मछली रहता नहीं है तो बच्चों को बासा पसंद है क्योंकि कांटा नहीं होता है। ये हमारा बनके तैयार है। अब वन फोर्थ चम्मच हम garam masala डालेंगे। garam masala डाल के मिला लीजिए और एक चम्मच, छोटा चम्मच घी डाल दे। अगर घी नहीं डालना चाहे तो ना डालो, घी बिल्कुल ऑप्शनल है। ये हमारा तैयार है। स्टोव ऑफ कर देते हैं। अब जैसे या तो ऐसे थिक ग्रेवी बनाइए और अगर तो आपको ऐसी हल्की ग्रेवी चाहिए तो थोड़ा और पानी डाल दें। हरे धनिया से सजा के गर्मा गर्म चावल के साथ सर्व करें, बहुत ही अच्छा लगेगा। और रेसिपी अच्छी लगे नीचे एक लाइक बटन होगा, प्लीज़ लाइक लाइक बटन को प्रेस कर दीजिए। और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी कोई भी रेसिपी अपलोड होते ही आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। Thank you, thank you everyone.